Hello everyone, welcome back to my channel Mumma Baby. Hope you guys are fine. जब हम एक zero to six month age group के बच्चे के पेरेंट होते हैं तो हमारे मन में उनकी पॉटीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहती है। हमारा बच्चा इस कलर की पॉटी कर रहा है, हमारा बच्चा एक दिन में इतनी बार पॉटी कर रहा है, या हमारा बच्चा इतने दिन तक पॉटी नहीं कर रहा है, ये सारी कन्फ्यूज़न हमारे मन में रहती है। तो आज की वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे ज़ीरो टू सिक्स मंथ के बच्चों की पॉटी के बारे में कि कब वो नॉर्मल है और कब एबनॉर्मल है। और क्योंकि मैंने अपने चैनल पर ऑलरेडी इसकी एक डिटेल वीडियो बनाकर अपलोड की हुई है, बट काफ़ी पेरेंट्स की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं इस वीडियो को रिक्रिएट करूं, तो आज मैं इस वीडियो को रिक्रिएट कर रही हूं और इस वीडियो में मैं वही सारी इन्फॉर्मेशन दूंगी जो मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी दे चुकी हूं। तो वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, बच्चों की पॉटी के बारे में जानने से पहले सबसे इम्पॉर्टेंट बात जानना ज़रूरी है, वो ये कि दो साल से पहले क्योंकि बच्चों का डाइजेशन सिस्टम इतना ज़्यादा डेवलप नहीं होता, तो बच्चों को पॉटी से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है वो ऑन एंड ऑफ लगी रहती है, बहुत ही नॉर्मल है। बच्चे जब बॉर्न होते हैं उसके दो तीन दिन तक बच्चे एक काले या गाढ़े हरे रंग का पॉटी निकालते हैं जो कि थोड़ी चिपचिपी सी होती है, उसे मैकोनियम कहते हैं। क्योंकि बच्चा जब मदर वॉर्म में होता है तो बच्चा एमनियोटिक फ्लूइड पी लेता है और उस वजह से बच्चा इस तरह की पॉटी निकालता है। उसके बाद कुछ दिन बाद, क्योंकि बच्चे एक दिन में सात बार पॉटी कर रहे हैं या सात दिन में एक बार पॉटी कर रहे हैं, तो वो भी बहुत ही नॉर्मल सा है। इवन आप किसी भी मदर से पूछ लीजिए, उनके साथ भी यही प्रॉब्लम चलती है कि या तो उनके बच्चे एक दिन में सात बार पॉटी कर रहे हैं या सात सात दिन तक पॉटी नहीं करते हैं। तो ये बहुत नॉर्मल है, हर मदर के केस में होता है। इवन कई बच्चे आठवें दिन भी पॉटी करते हैं, नौवें दिन भी पॉटी करते हैं। जब आप अपने पीडियाट्रिशियन के पास जाएंगे, उनसे डिस्कस करेंगे इसके बारे में, तो वो भी यही कहेंगे कि ये नॉर्मल है, आपका बच्चा नेक्स्ट डे पॉटी कर लेगा, इसके लिए किसी भी मेडिकेशन की ज़रूरत नहीं है। अब क्योंकि बच्चों के पॉटी के कलर को लेकर भी हमें बड़ी कन्फ्यूज़न रहती है, तो अगर आपका बच्चा हरे, गाढ़े हरे, पीले, गाढ़े पीले या कहीं ब्राउनिश कलर की पॉटी कर रहा है तो ये भी बहुत ही नॉर्मल है। बच्चे इन तीन चार कलर की पॉटी करते ही हैं, कभी पीले कलर की कर ली, कभी हरे कलर की कर ली, कभी डार्क ब्राउन कर ली, तो ये भी बहुत नॉर्मल है। आप पॉटी के कलर्स को देख के टेंशन में मत आइए कि मेरा बच्चा अभी हरे कलर की पॉटी कर रहा है, नेक्स्ट डे पीले कलर की कर रहा है। इन तीन चार कलर की पॉटीज़ बच्चे करते ही रहते हैं। तो यहाँ पे हमें क्लियर है कि अगर मेरा बच्चा इन कलर्स की पॉटी कर रहा है तो भी नॉर्मल है, और अगर मेरा बच्चा इतने दिन में पॉटी कर रहा है तो वो भी नॉर्मल है।
एक और बात, क्योंकि बच्चे छः महीने तक सिर्फ़ और सिर्फ मिल्क पर होते हैं, मिल्क बहुत लाइट होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है, इजी टू डाइजेस्ट होता है, स्पेशली जब वो ब्रेस्ट मिल्क होता है तो बच्चे उसको बहुत आसानी से डाइजेस्ट कर लेते हैं। सेकंड, क्योंकि बच्चे बार बार सुसु करते रहते हैं तो बच्चे सुसु में भी मिल्क को निकाल देते हैं, तो बच्चे का ज़रूर नहीं है पॉटी करना रेगुलरली। बस ये है बच्चा जब भी करे पॉटी कर दे और पॉटी करते समय कोई अनकंफर्टेबल साइन आपको शो ना करे। अब हम बात करेंगे कब हमें बच्चों के पॉटी के केस में टेंशन लेने की ज़रूरत है कि ये पॉटी एबनॉर्मल है, अब हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर आपका बच्चा दस दिन के अंदर पॉटी ना करे, यानी कि दस दिन हो गए और अब तक आपके बच्चे ने पॉटी नहीं की, तब आपको अपने बच्चे को इमीडिएटली डॉक्टर के पास लेके जाना है कि बच्चे ने दस दिन तक पॉटी नहीं की, कोई प्रॉब्लम है बच्चे के डाइजेशन सिस्टम में या बच्चे के टमी में। सेकंड, आपका बच्चा काले कलर की पॉटी करे, सफ़ेद कलर की पॉटी करे या आपके बच्चे की पॉटी में ब्लड आए, that means आपके बच्चे के साथ कोई प्रॉब्लम है और आपको इमीडिएटली बच्चे को डॉक्टर के पास लेके जाना है। इन दोनों केसेस में आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है क्योंकि ये पॉटी एबनॉर्मल है। बट अगर इस तरह का साइन शो नहीं हो रहा है तो प्लीज़ बच्चे को डॉक्टर के पास लेकर ना जाएं। कई बार बच्चों की पॉटी में झाग भी निकलता है तो हम बड़े टेंशन में आ जाते हैं कि बच्चों की पॉटी में झाग निकल रहा है, कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो कई बार क्या होता है कि हम मदर्स बहुत स्पाइसी फूड खा लेते हैं या फिर हम लोग बहुत फ्राइड फूड खा लेते हैं, उसकी वजह से बच्चे के टमी में गर्मी हो जाती है, या फिर कभी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है, समर का टाइम होता है, तो भी बच्चे झाग वाली पॉटी कर देते हैं, जो कि बहुत ही नॉर्मल है। इवन मेरा एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ, समर का टाइम था मई जून का, एंड गुजरात के बड़ौदा स्टेट में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और अंश तब टू मंथ्स कंप्लीट था और अंश की पॉटीज़ ऐसी चलती थी डेली बेसिस में दो बार तीन बार, इससे ज़्यादा नहीं चलती थी। बट सडन हाउ एक टाइम ऐसा आया कि उस दिन अंश कंटिन्यूसली पॉटी किए जा रहा था, लाइक हर हाफ एन आवर के बाद अंश मोशन पास कर रहा था और उसके जो मोशन पास हो रहे थे उसमें बहुत ज़्यादा झाग आ रहा था और मैं उस टाइम बहुत डर गई थी कि अंश ने फिफ्टीन टाइम्स पॉटी कर दिया, उसमें बार बार झाग आ रहा है। Then हम डॉक्टर के पास उसको लेके गए और जब मैंने अपने पीडियाट्रिशियन को चेक कराया तो उन्होंने मुझे यही बताया कि ये झाग वाली पॉटी होने के रीज़न यही है कि बच्चे को गर्मी लग रही है, आप बच्चे को एसी में रखें, ठंडे में रखें क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है और अपना ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई बच्चे को देते रहें, फीडिंग बच्चे की थोड़ी सी बढ़ा दें ताकि बच्चे में डिहाइड्रेशन ना हो। बाकी एकदम नॉर्मल, इसके लिए किसी मेडिकेशन की ज़रूरत नहीं है। तो मेरे एक्सपीरियंस से मैं आपको यही एडवाइस दूंगी, अगर बच्चे झाग वाली पॉटी भी कर रहे हैं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बच्चे को मिल्क की कंसिस्टेंसी जो आप दे रहे हैं वो थोड़ी सी बढ़ा दीजिए अगर बच्चा बार बार पॉटी कर रहा है तो। बट बहुत ही नॉर्मल है बच्चे का इस तरह की पॉटी करना, इस कलर की पॉटी करना, बस एबनॉर्मल है तो अगर बच्चे की पॉटी में ब्लड आ रहा है या बच्चे की पॉटी का कलर काले या सफ़ेद रंग का हो गया है तब। इसके अलावा एक और प्रॉब्लम का साइन है, कई बार बच्चे मोशन पास करते समय बहुत रोते हैं। छः महीने से कम एज ग्रुप के बच्चे भी मोशन पास करते समय कई बार रो सकते हैं और ये तभी होता है जब बच्चे को मोशन पास करने में किसी तरह की प्रॉब्लम हो रही हो। तो अगर आपका बच्चा बार बार मोशन पास करने में बहुत रो रहा है, रोए जा रहा है, तो ये भी थोड़ा सा एबनॉर्मल हो सकता है और आपको तब डॉक्टर को कंसल्ट करने की ज़रूरत है। तो बस यही बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है कि कब नॉर्मल है कब एबनॉर्मल है। इसके अलावा ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात है ही नहीं बच्चों की पॉटी को लेकर, क्योंकि बच्चे हैं, अब उन बच्चों की पॉटियों को लेकर इतना ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, उन्हें उनके हिसाब से पॉटी करने दीजिए। बेस्ट है कि वो पॉटी कर रहे हैं, इतना ही काफ़ी है। तो होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए ही बनाई गई है। अगर आप लोगों को इस तरह की कोई टेंशन है या इस तरह के किसी थॉट्स को आप अपने माइंड में लेके चल रहे हैं तो इस वीडियो के थ्रू आपको उसको सॉल्व करने में ज़रूर हेल्प मिलेगी। Mumma Baby चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि इंडिया का number one free parenting channel आपके लिए इतनी अच्छी अच्छी इतनी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आता है। तो एक सब्सक्राइब करना आपका बनता है। नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को ज़रूर हिट करें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.